सुप्रीम कोर्ट के जज साहब बिहार सरकार के वकील को कहते हैं कि कानून बनाने के पहले क्या बिहार की सरकार ने शराबबंदी का कोई डेटा इकट्ठा किया था? क्या आप हमको बता देंगे कि शराबबंदी कानून लागू करने के बाद शराब की खपत घट गई है? और तब बिहार सरकार के वकील एक आदमी को दिखाकर कहते हैं कि इसकी गाड़ी से 25 लीटर भारी शराब बरामद की गई। भारी का मतलब कि ज्यादा शराब बरामद की गई। और जज साहब कहते हैं कि 25 लीटर आपको इतना ज्यादा शराब लगता है तो एक बार पंजाब की यात्रा जाकर आप करके आ जाइए। अब वहां पर जज साहब एक महत्वपूर्ण बात कहते हैं, वो कहते हैं कि पूरी की पूरी जो न्यायिक प्रक्रिया प्र-, प्रणाली है उसके ऊपर जब कोई कानून बनता है और उसके बारे में बढ़िया से स्टडी नहीं किया जाता है तो यही होता है कि पूरे के पूरे न्यायिक प्रणाली पर इसका बोझ पड़ता है। और जज साहब वहां पर कहते हैं और तब कहा जाता है कि शराबबंदी को लेकर सुप्रीम कोर्ट बिहार सरकार पर सख्त है या बिहार सरकार को फटकार लगा रही है। आगे हम आपको बताएंगे कि शराबबंदी को लेकर सुप्रीम कोर्ट में क्या हुआ है जिसकी इतनी जबरदस्त चर्चा चल रही है। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। यह video dream palace marriage hall के द्वारा प्रायोजित है। अगर पटना में आपको कहीं भी शादी वगैरह करना है, सालगिरह करना है, किसी का रोका करना है, इंगेजमेंट करना है, बर्थडे पार्टी करनी है या किसी भी खास दिन को लेकर कोई यादगार आयोजन करना है तो आप ड्रीम पैलेस में जाकर बुकिंग करवाइए, जो सगुना मोड़ पर हाई टेक हॉस्पिटल के पास स्थित है। यह एक बम्पर ऑफर भी लेकर आए हैं जिसके तहत आपको सिर्फ खाने के प्लेट का पैसा भरना होगा और जो हॉल का किराया होगा वो बिल्कुल मुफ्त हो जाएगा। बाकी अन्य जानकारी के लिए स्क्रीन पर आपको एक नंबर दिख रहा होगा, आप उस पर कॉल कीजिए, संपर्क कीजिए, आपको पूरे की पूरी जानकारी वहां से मिल जाएगी। जो ऑफर है वो लिमिटेड समय के लिए है, इनके कुछ नियम और शर्त भी हैं, आप कॉल करके बातचीत कर लीजिए, आपको सारी जानकारी दे देंगे। बाकी हम लोग वापस आते हैं अपने खबर पर। अब सुप्रीम कोर्ट में होता क्या है, तो सुप्रीम कोर्ट में जो बिहार सरकार के वकील हैं वो बिहार सरकार का पक्ष रख रहे होते हैं। एक आदमी रहता है जिस आदमी के गाड़ी से 25 लीटर शराब पुलिस ने पकड़ा था। अब सुप्रीम कोर्ट के जज साहब कहते हैं कि इस आदमी के गाड़ी से 25 लीटर शराब पकड़ी गई, ठीक बात है, लेकिन क्या शराबबंदी कानून लागू हो जाने से बिहार में शराब की खपत घट गई है? क्या इसका कोई डेटा है आपकी सरकार के पास? इसके बाद सुप्रीम कोर्ट कहता है कि क्या बिहार सरकार ने जब शराबबंदी लागू की थी तो लागू करवाने के पहले क्या इस बात का कोई डेटा जुटाया गया कि आखिरकार बिहार के लोग कितना शराब पीते हैं? और उस हिसाब से अब देख लिया जाए कि बिहार के लोग आज के समय में कितना शराब पीते हैं। और इसके बाद सुप्रीम कोर्ट के जो जज साहब होते हैं वो कहते हैं कि हम इस मंशा पर सवाल नहीं उठा रहे हैं कि आपने शराबबंदी की है, लेकिन किसी भी कानून को लागू करने के पहले अच्छे तरीके से उसका स्टडी किया जाता है, अध्ययन किया जाता है, और जब किसी कानून का बिना अध्ययन किए हुए थोप दिया जाता है, लागू कर दिया जाता है, तब उसका परिणाम इसी तरह से सामने आता है। सुप्रीम कोर्ट वहां पर एक प्रकार से फटकारते हुए आप कह लीजिए कहता है कि तमाम राज्यों से जमानत की इतनी अर्जियां आ रही हैं और बिहार से जो अर्जी आ रही है उसमें सबसे बड़ा हिस्सा सिर्फ शराब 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 है। मतलब कि सिर्फ शराब के मामले में लोग पकड़े जाते हैं और जमानत के लिए सुप्रीम कोर्ट आते हैं, और तब जज साहब कहते हैं कि पूरी की पूरी जो न्यायपालिका है उसका पूरा का पूरा सिस्टम खराब हो रहा है, उसके ऊपर इतना दबाव बढ़ गया है कि वो अच्छे से काम नहीं कर पा रहा है। और सुप्रीम कोर्ट बिहार सरकार से कहता है कि जब कोई कानून बिना अध्ययन के लागू होता है तो ऐसा ही होता है। अब बिहार सरकार का वकील जो पक्ष रख रहे थे वो सुप्रीम कोर्ट से कहते हैं कि 25 लीटर शराब जज साहब वहां से पकड़ी गई, मतलब कि ये जो आदमी वहां पर एक खड़े हैं इनकी गाड़ी से। अब जज साहब कहते हैं कि 25 लीटर शराब आपको इतना ज्यादा लगता है, 25 लीटर शराब इतनी ज्यादा होती है कि 25 लीटर शराब के लिए इतने दिनों से पूरा का पूरा मामला चल रहा है। और तब जज साहब कहते हैं कि अगर यह इतना ज्यादा है तो एक बार पंजाब की यात्रा पर चले जाइए, पंजाब के यात्रा से घूम करके आप वापस आ जाइए। कुल मिलाकर बिहार सरकार के शराबबंदी कानून के कारण सुप्रीम कोर्ट अपने आप को असहाय महसूस कर रहा है। अगर पहली दफा कोई जज बोले तो शायद इस पर टिप्पणी ना हो, लेकिन बार बार सुप्रीम कोर्ट कह चुका है कि सरकार जो बिहार की है वह शराबबंदी कानून को लागू करने के कारण, जो शराबबंदी कानून को लेकर बोझ बढ़ा है उसके कारण, बिहार सरकार की गलती के कारण जो पूरी की पूरी जो न्यायिक प्रणाली होती है वो पूरी तरीके से खराब हो रही है, क्योंकि उसके ऊपर इतना ज्यादा बोझ बढ़ रहा है। फिलहाल शराबबंदी को लेकर बिहार सरकार से सवाल पूछा है सुप्रीम कोर्ट ने कि आप हमको डेटा दिखा दीजिए कि आखिरकार शराब की खपत कितनी घटी है, और अगर आपके पास कोई डेटा है कि शराबबंदी के पहले लोग कितना शराब पीते थे तो सुप्रीम कोर्ट में लाकर आप प्रस्तुत कीजिए। बाकी अब आगे देखिए कि बिहार सरकार इसका क्या जवाब देती है। लेकिन फिलहाल शराबबंदी को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने जबरदस्त सवाल एक बार बिहार सरकार के नियम और कानून पर उठाया है। आपकी प्रतिक्रिया शराबबंदी कानून को लेकर क्या है, कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। आगे जो भी तमाम जानकारी, जो भी नया अपडेट आएगा, सब कुछ हम आप तक पहुंचाएंगे। आप तमाम जानकारी के लिए हमारे साथ बने रहिएगा। वीडियो वहीं पर समाप्त करते हैं। कैमरे के विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।